Subscribe कीजिए Unique Engineering Tips channel को और bell icon को ज़रूर दबाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hi guys, how are you? It's me Navaid here again. So इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Chain surveying के बारे में। Chain surveying जो है फर्स्ट टाइप ऑफ Surveying जो है बेस्ड ऑन इंस्ट्रूमेंट के बेस पे। अगर हम देखेंगे types of surveying based on instrument, उसमें, उसमें जो फर्स्ट क्लासिफिकेशन है वो है Chain surveying. तो चलो हम देखते हैं इसके बारे में Chain surveying क्या होता है। Chain surveying जो है it is that method of surveying in which area is divided into network of triangles. Chain surveying में हम क्या करते हैं कि एरिया को हम नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं। Sides of these triangles are measured with the help of chain और टेप। और जो हमारे पास उन ट्रायंगल्स की साइड्स है उनको हम मेजर करते हैं किससे, with the help of chain और टेप। अब इसको मैं आपको थ्रू डायग्राम अंडरस्टैंड करवाने की कोशिश करूंगा। सपोज करो हमारे पास कोई एरिया है, ये कोई एरिया है, इसको हम क्या करते हैं, इसको अगर हमने यहाँ पे अगर हमने Surveying करनी है तो Chain surveying में क्या करेंगे, इस एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करेंगे। ये हमारे पास एक दो पॉइंट्स मैंने सेलेक्ट कर दिए, A B C, let it be, इनको मैं ज्वाइन करूंगा। तो ज्वाइन करने से हमारे पास क्या बन गई, एक ट्रायंगल बन गई। अब कुछ एरिया फिर से बच रहा है, यहाँ मैं एक एक्स्ट्रा पॉइंट लेके इसको दूसरी वाली दूसरी ट्रायंगल में डिवाइड कर सकता हूँ। यहाँ से मैं इसको इसको इधर से एक और ट्रायंगल बना सकता हूँ। तो हमने ट्रायंगल्स तब तक बनानी है जब तक हमारे पास सारा एरिया ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा। तो यहाँ ए बी सी, आप इसको डी मान, सी मान, D A B C D वगैरह कुछ भी आप इनको नाम दे सकते हो। तो फर्स्ट इसने क्या बोला कि Chain surveying को हम क्या करते हैं कि जो हम एरिया है उसको हम क्या करते हैं नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड कर देते हैं। तो नेट ये जो हमारे पास जो ये लाइन अभी हम ए डी लाइन है इसको हम as a base line consider करते हैं। बेस लाइन के इस साइड भी ट्रायंगल्स हम ड्रा करते हैं और बेस लाइन के इस साइड भी हम ट्रायंगल्स ड्रा करते हैं। सबसे पहले जब भी हम Chain surveying करते हैं तो बेस लाइन सबसे पहले ड्रॉ करते हैं। और इस लाइन को ड्रॉ करने के लिए हमारे पास जो इंस्ट्रूमेंट है, मतलब जो भी हम चैन या टेप यूज करेंगे वो हमारे पास उसमें हाई एक्यूरेट इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए। तो उसके बाद फिर हम बाकी जो ट्रायंगल्स हैं, जो छोटी छोटी ट्रायंगल्स हैं, इनको हम बेस लाइन के आइदर साइड, दोनों साइड इनको ड्रॉ करते हैं। तो फर्स्ट जो इसने बोला था कि Chain surveying में क्या करते हैं, एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं। फिर दूसरे में इसने दूसरे पॉइंट में इसने ये बोला कि जो साइड से इस ट्रायंगल्स की इनको, ये जो साइड से इनको हम किससे मेजर करते हैं, with the help of chain और टेप। तीसरे पॉइंट में ये बोलता है कि most suitable kind of surveying and is generally suitable for plain areas and having less details. Chain surveying जो है जनरली ये है most suitable kind of surveying है और इस Surveying को हम तभी ही यूज करते हैं जब हमारे पास एरिया प्लान होगा या तो डिटेल्स उसमें कम होंगी। डिटेल्स इसका मतलब है कि हमारे पास जो बिल्डिंग्स होंगी इसमें या कोई कुछ भी है इसमें, बिल्डिंग्स हैं, ट्रीज हैं, व्हाटएवर जो भी है इस एरिया में लाई कर रहा है वो हमारे पास कम होंगी। ऑब्स्ट्रक्शन हम कह सकते हैं कि कम होंगे। अब वो कम होने से क्या मतलब है, उससे हमारे पास जो है Chain surveying में क्या होना चाहिए, क्यों? क्योंकि अगर हमारे पास जितनी ज़्यादा ऑब्स्टेकल्स होंगी फिर हम उस एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड नहीं कर सकते हैं, उनको नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करने में थोड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी, हमें मुश्किल हो जाएगा उसको एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करने के लिए। तो जैसे इसने नीचे नेक्स्ट पॉइंट में ये भी बोला कि not suitable for dense forest and areas having large number of obstacles. तो Chain surveying जो है उस उन जगहों पे हम यूज नहीं कर सकते हैं जहां पे हमारे पास डेंस फॉरेस्ट होगा, क्योंकि वहां पे हम उस एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करना मुश्किल होगा। और यहाँ और यहाँ उस केसेस में जहाँ पर हमारे पास ऑब्स्टेकल्स जो होंगे बहुत ज़्यादा होंगे, नंबर ऑफ ऑब्स्टेकल्स बहुत ज़्यादा होंगे। जब हमारे पास नंबर ऑफ ऑब्स्टेकल्स किसी एरिया में ज़्यादा होगी तो वहाँ पे हम Chain surveying परफॉर्म नहीं कर सकते।
तो Chain surveying का अगर मैं सिंपल पॉइंट्स में आपको कंसेप्ट दूं तो Chain surveying में हम करते हैं सिर्फ लीनियर मेजरमेंट्स ही लेते हैं, लीनियर मेजरमेंट्स, एंगुलर मेजरमेंट्स वगैरह जो हम Chain surveying में कंसिडर नहीं करते हैं। इससे हम Chain surveying में हम क्या करते हैं, सिर्फ एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड कर दिया और जो साइड्स ऑफ ट्रायंगल्स है उनको हम with the help of chain और टेप मेजर करते हैं, और जो डिटेल्स हैं उनको हम क्या करते हैं चैन और टेप से ऑफसेट्स वगैरह लेके उनको हम जो है लोकेट करते हैं। अब सपोज करो यहाँ पे कोई बिल्डिंग है, इस साइड कोई ट्री वगैरह है, हम करेंगे जो मेन सर्वे लाइन है या इससे जो भी अब नियर बाई है, अगर बेस लाइन से नज़दीक पड़ रहा है या इस वाली साइड से नज़दीक पड़ रहा है तो यहाँ से ऑफसेट ड्रा करके हम देखेंगे, सपोज करो ये फोर मीटर पे है यहाँ से, तो ऑफसेट्स वगैरह ड्रा करके हम जो है इन जो ये डिटेल्स है उनको हम लोकेट कर सकते हैं, फिर वही जो हम मैप पे ड्रा कर देंगे। तो Chain surveying में हम करते हैं सिंपली एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड कर दिया, फिर जो साइड्स ऑफ ट्रायंगल्स है ऑफसेट्स वगैरह लेके जो डिटेल्स है उनको हम लोकेट करते हैं। तो सिंपल जो हम Chain surveying में सिर्फ लीनियर मेजरमेंट्स ही लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ Chain surveying. अब Chain surveying के प्रिंसिपल्स क्या है। फर्स्ट प्रिंसिपल है इसका कि area is divided into network of triangles and this is called chain triangulation. जो एरिया है उसको हम नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं। जैसे मैंने आपको यहाँ पे पहले डायग्राम में बता दिया कि हम क्या करते हैं, जो भी हमारे पास एरिया होगा Chain surveying में उनको हमने नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड कर दिया, और इस प्रोसेस को कहते हैं, जो ये हमने प्रोसेस किया इसको नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करने को, इसको हम कहते हैं चेन ट्रायंगुलेशन। उसके बाद हमारे पास है कि जब भी हम एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास तीन टाइप्स के ट्रायंगल्स बनने के चांसेस होते हैं। फर्स्ट हमारे पास बन सकता है well conditional triangles, well conditional triangles. दूसरी हमारे पास बन सकती है यहाँ पे गुड कंडीशनल ट्रायंगल्स, सॉरी ये फर्स्ट जो है बेस्ट कंडीशनल ट्रायंगल्स है, गुड कंडीशनल ट्रायंगल्स, और तीसरी बन सकती है हमारे पास बैड और इल कंडीशनल ट्रायंगल्स। तो हमारे पास तीन टाइप्स की ट्रायंगल्स बन सकती है। अब बेस्ट कंडीशनल ट्रायंगल्स हम उन ट्रायंगल्स को कहेंगे जिनका एंगल जो होगा नियर अबाउट 60 डिग्री होगा, मतलब less than और इक्वल टू 60, अराउंड 60 ही लाई करेगा। तो उन ट्रायंगल्स को हम क्या कहेंगे, बेस्ट कंडीशनल ट्रायंगल्स। अब गुड कंडीशनल ट्रायंगल्स जो है उनको हम क्या कहेंगे, ये ऐसी ट्रायंगल्स है जिनका एंगल जो होगा 30 डिग्री से ज़्यादा होगा और 120 डिग्री से कम होगा, मतलब जिनका एंगल जो है 30 डिग्री और 120 डिग्री के बीच में लाई करेगा, तो उन ट्रायंगल्स को क्या कहेंगे, good conditional triangles. Bad conditional triangles का मतलब होता है कि ऐसी ट्रायंगल्स जिनका एंगल जो होगा लेस देन एंगल हमारे पास क्या होगा, लेस देन 30 डिग्री होगा, बट ग्रेटर देन 120 डिग्री होगा। मतलब यहाँ तो 30 डिग्री से ज़्यादा हो, ये छोटा होगा बट 120 डिग्री से बड़ा होगा। तो उन इन ट्रायंगल्स को क्या कहेंगे, बैड कंडीशनल ट्रायंगल्स या इल कंडीशनल ट्रायंगल्स। तो ये थी हमारे पास तीन टाइप्स की ट्रायंगल्स जो बन सकती है जब हम एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड कर सकते हैं, बेस्ट, गुड और बैड कंडीशनल ट्रायंगल्स। उसके बाद हमारे पास हम देखेंगे कि दूसरा जो प्रिंसिपल है इसका Chain surveying का, वो हमारे पास है as triangle is the only simple plane geometrical figure which can be plotted from the length of three sides even if the angles are not known. अब क्वेश्चन यहाँ पे ये अराइज होता है कि जब हम Chain surveying में हम एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में ही क्यों डिवाइड करते हैं, किसी और फिगर में क्यों नहीं डिवाइड करते हैं, स्क्वायर में, रेक्टेंगल में, ये जो हमारे पास रोम्बस है या ट्रॉपिज्म है, इनमें क्यों इसको डिवाइड नहीं करते हैं। अब इसका आंसर ये है कि हमारे पास जो है एरिया हमेशा इरेगुलर इन शेप होता है, तो वहाँ पे स्क्वायर्स बनाना या रेक्टेंगुलर बनाना हमारे लिए इम्पॉसिबल हो जाएगा।
हम एरिया को जो है रेक्टेंगल में भी डिवाइड कर सकते हैं, स्क्वायर में भी डिवाइड कर सकते हैं, मुश्किल तो नहीं है, लेकिन इससे हमारे पास क्या होगा कि हमारे पास जो एरिया जो है ये सारा कवर नहीं होगा। आप सपोज करो जैसे हमारे पास एरिया ऐसा है, इस शेप का है। अब एरिया आपको पॉसिबल नहीं है कि आपको बिल्कुल स्क्वायर या रेक्टेंगुलर शेप में मिलेगा। आप इसको स्क्वायर में डिवाइड करके देखो, अगर हम इसको स्क्वायर में डिवाइड करके देखेंगे, एक स्क्वायर ये बनी, ये वाला एरिया जो है इतना बच गया। अब दूसरी स्क्वायर आपकी ये बनी, तीसरी आपकी सपोज करो ये स्क्वायर बनी, चौथी आपकी अब यहाँ पे कंप्लीट स्क्वायर सपोज करो बन गई। अब ये जो बाकी एरिया है, रिमेनिंग एरिया, इसमें बच जाएगा। स्क्वायर या रेक्टेंगल में एरिया को डिवाइड करने से हमारे पास सारा का सारा एरिया कवर अप नहीं हो सकता, बाकी जो है ये बच जाएगा। ये वाला पोर्शन देखो, ये बच रहा है, ये बच रहा है। अगर मैं स्क्वायर रेक्टेंगल में डिवाइड करूँगा, इसकी वजह से हमारे पास सारा एरिया जो है कवर नहीं होगा और सारे एरिया को हम सर्वे नहीं कर पाएंगे। तो बेस्ट है कि हमारे पास एरिया को ट्रायंगल्स में डिवाइड करो। अब देखो इसी एरिया को अगर हम ट्रायंगल में डिवाइड कर दें और इसी शेप का हमारे पास एरिया है, हमने क्या कर दिया, ये पॉइंट सेलेक्ट कर दिए, क्योंकि ट्रायंगल की आपकी कोई फिक्स शेप नहीं है। आप इसको, आपकी जो है तीन साइड्स होनी चाहिए तो फिर वो किसी भी शेप में बन सकती है, ये किसी भी शेप में बन सकती है। यहाँ से ये कवर हो गया, यहाँ पे मैं इसको पॉइंट लेके इस ट्रायंगल, इस वाले एरिया को कवर कर सकता हूँ। इसमें ऑलमोस्ट जो है 99% हमारे पास एरिया सर्वे हो जाता है। इसको फर्दर मैं यहाँ पे एक और ट्रायंगल बना सकता हूँ। तो यही केस जो हम इसमें स्क्वायर या रेक्टेंगल के केस में नहीं कर सकते। बाकी ये एरिया आपका बच जाएगा, ये अनडिवाइडेड रहेगा। ना तो हम यहाँ पे, ना यहाँ पे कंप्लीट स्क्वायर बन ही नहीं सकती, ना ही यहाँ पे कंप्लीट रेक्टेंगल बन सकती है। तो बेस्ट है कि एरिया को हम क्या करते हैं, नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में इसलिए डिवाइड करते हैं क्योंकि इसका मैक्सिमम एरिया जो है सर्वे हो जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास आ जाता है instrument use in chain surveying की। Chain surveying में हम कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, जब हम चैनिंग परफॉर्म करते हैं तो उसमें कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं। सबसे पहला जो इंस्ट्रूमेंट उसमें यूज होता है वो चैन है या टेप है। दूसरा इसमें एरोज आता है, तीसरा रेंजिंग रॉड्स आ जाता है, चौथा ऑफसेट रॉड्स आ जाता है, पांचवा पैक्स आ जाता है और छठा प्लम्ब बॉब आता है। अब वन बाई वन हम इनके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे।
सो फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट जो हम यूज़ करते हैं चैनिंग ऑपरेशन में हमारे पास चैन है। अब चैन क्या होता है? चैन एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है होता है जो किसके साथ किसका बना हुआ होता है, it is made up of fix number of pieces of galvanised mild steel. ये फिक्स नंबर ऑफ पीसेस जो है गैल्वेनाइज्ड माइल्ड स्टील के पीसेस का बना हुआ होता है। हर पीस का डायम जो, जो डायमीटर होता है कितना होता है, फोर एम एम होता है। और उन माइल्ड स्टील के पीसेस को हम क्या कहते हैं, लिंक्स कहते हैं। अब चैन हमारे पास दो टाइप्स की होती है जनरली हमारे पास, मैट्रिक चैन और नॉन मैट्रिक चैन। अब मैं आपको इनकी डायग्राम यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि चैन हमारे पास अवेलेबल होती कैसे है। यहाँ आप देख सकते हो हमारे पास ये कुछ चैन की डायग्राम है। जैसे यहाँ पे इसने दिखाया है कि ये इसका हैंडल है कैरी करने के लिए। यहाँ पे इसके ये जो रिंग्स बने हुए होते हैं ये इनको ब्रास रिंग्स कहते हैं, या ये कॉपर के बने होते हैं या ब्रास के बने हुए होते हैं। इनका जो मेन फंक्शन होता है इनका प्रोवाइड करने का क्या होता है कि ये चैन को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। इसको हम कैरी आराम से कर सकते हैं, या इसको फोल्ड करना होगा या इसको मतलब जब भी कैरी करना होगा from one place to another place, तो इनको हम क्या करते हैं, इससे इससे फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है इनको। हमारे पास क्या होता है कि उसके बाद हर पाँच या पंद्रह मीटर के बाद चैन में हमारे पास क्या होती है, टैलीज प्रोवाइड की हुई होती है। अब इन टैलीज का मेन फायदा ये होता है कि जब हम चैनिंग करते हैं, चैनिंग ऑपरेशन, क्योंकि अब चैन में यहाँ पे डिस्टेंस तो लिखा नहीं होता कि हमने यहाँ तक कितना आया, यहाँ तक कितना आया। हम क्या करते हैं, जब हम डिस्टेंस मेजर करते हैं तो अगर सपोज करो कि हमारे पास यहाँ आधी ही चैन यूज हुई, यहीं तक चैन यूज हुई, तो हमें पता हो कि हर पाँच मीटर के बाद हमारे पास क्या होगी, टैलीज प्रोवाइड की हुई होगी। तो इस टैलीज के हिसाब से हम क्या करते हैं, डिस्टेंस मेजर करते हैं। ये हर फाइव या फिफ्टीन मीटर के बाद हमारे पास चैन, ये चैन में प्रोवाइड की हुई होती है। जैसे इसने यहाँ पे ये ट्वेंटी मीटर चैन की बताई है कि ये हमारे पास टोटल लेंथ कितनी हमारे पास चैन की ट्वेंटी मीटर है। इसके हैंडल्स आए जीरो या ट्वेंटी मीटर। यहाँ से अगर हम देखेंगे, अब हमें इसका एंड कोई पता नहीं कि ये स्टार्टिंग एंड ये है या ये, इसलिए इसने बोथ साइड से बताया है जीरो या ट्वेंटी मीटर या जीरो या ट्वेंटी मीटर। अब ये हमारे पास किसके होते हैं, या ब्रा, या, या तो ये ब्रास के बने होते हैं ये रिंग्स, या तो कॉपर के बने हुए होते हैं। एट एवरी मीटर लेंथ, हर एक मीटर के बाद हमारे पास इन, इन रिंग्स को प्रोवाइड किया जाता है। तो मैंने आपको बताया कि इन रिंग्स का फंक्शन क्या होता है, फ्लेक्स, ये चैन को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद हम टैलीज जो हम प्रोवाइड करते हैं फाइव और फिफ्टीन मीटर के बाद प्रोवाइड करते हैं। इनका फंक्शन ये होता है कि हमारे पास इन टैलीज को काउंट करके हम क्या करते हैं, total chain length find out कर सकते हैं जब हम कोई लीनियर मेजरमेंट जो है मेजर करें चैन से। तो ये थी हमारे पास फ्लो जिसकी डायग्राम थी चैन की। उसके बाद अगर हम देखेंगे कि हमारे पास दो टाइप्स की चैन हमारे पास होती है, मैट्रिक चैन और नॉन मैट्रिक चैन। अब मैट्रिक चैन क्या होती है कि इसमें एक मीटर में पांच लिंक्स होते हैं और हर लिंक जो हमारे पास क्या होता है ट्वेंटी सेंटीमीटर के बराबर होता है। जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया कि हमारे पास ये समझ, ये समझो यहाँ से लेकर यहाँ तक एक लिंक है, ये बीच में आ गया हमारे पास क्या हो गया ब्रास रिंग्स जो इसको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेंगे, एक लिंक कितना हो गया ट्वेंटी सेंटीमीटर का होगा। मैट्रिक चेन जो हमारे पास क्या होता है कि जनरली ट्वेंटी मीटर या थर्टी मीटर में हमारे पास अवेलेबल होती है। बट तीसरे स्टेप में यही बोलता है कि एट एवरी फाइव मीटर और fifteen metre tallies are provided for counting. तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि हमारे पास टैलीज किस लिए हम प्रोवाइड करते हैं, काउंटिंग के लिए प्रोवाइड करते हैं। सपोज करो आप, सपोज करो ये हमारे पास कोई पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। अब हमने इसके बीच का डिस्टेंस मेजर करना है।
अब हमारे पास जब चैनिंग चैनिंग ऑपरेशन कर रहे हैं, हमारे पास अब सपोज करो ट्वेंटी मीटर चैन अवेलेबल है। यहाँ से लेकर जब हमने जीरो से स्टार्ट किया, एक चैन यहाँ तक आई, दूसरी चैन यहाँ तक आई, तीसरी चैन यहाँ तक आई और चौथी चैन अब हमारे पास आधी आई। अब चैन पे डिस्टेंस तो लिखा नहीं होता कि हमने कितना डिस्टेंस का मेजर किया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है ट्वेंटी, ये भी हमें पता है ये ट्वेंटी है, ये पता है हमारे पास ये ट्वेंटी है। उसके बाद हमारे पास क्या होते हैं कि हमें पता है कि उसके बाद ये जो लिंक्स हों उसके बाद हम लिंक्स काउंट करेंगे कितने लिंक्स इसके बाद आए। सपोज करो इसके बाद तीन लिंक्स आए, हर लिंक कितना होता है मैट्रिक चैन में ट्वेंटी सेंटीमीटर, ये भी ट्वेंटी सेंटीमीटर सेंटीमीटर, तो ये कितना हो गया पॉइंट सिक्स मीटर। इसके बाद टोटल डिस्टेंस हम देखेंगे ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी हो गया फोर्टी, फोर्टी प्लस ट्वेंटी हो गया सिक्सटी, तो पॉइंट सिक्स ये टोटल डिस्टेंस हमारे पास हो गया सिक्सटी पॉइंट सिक्स मीटर। तो ये फंक्शन है इन टेल इनका ये लिंक्स प्रोवाइड करने का या टैलीज प्रोवाइड करने का। अगर हमारे पास पाँच मीटर आ गया तो हमारे पास पाँच मीटर फिर सीधे टैलीज आएगी। फिर हम सीधा क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक अगर सपोज करो यहाँ एक टैलीज आ गई कि यहाँ से हमारे पास यहाँ तक जो है लास्ट टैली पे हमारे पास ये पॉइंट आ गया, तो फिर हमें पता होगा कि ये टैली हमारे पास यहाँ तो पाँच मीटर पे प्रोवाइड होती है या फिर पंद्रह मीटर पे प्रोवाइड होती है। तो उससे हमारे पास क्या होता है कि इसको डिस्टेंस को काउंट करने में हमारे पास आसानी हो जाती है। तो ये फंक्शन है टैलीज प्रोवाइड करने का। उसके बाद दूसरी जो चैन होती है हमारे पास वो नॉन मैट्रिक चैन। अब नॉन मैट्रिक चैन में जो पहली चैन आती है वो हमारे पास गंटर चैन आती है, जिसको हम सर्वेयर चैन भी कहते हैं। तो गंटर चैन जो होती है सिक्सटी सिक्स फीट की होती है। इसमें क्या होते हैं कि sixty six feet hundred links होते हैं इसमें। अब हर लिंक जो है पॉइंट सिक्स सिक्स फीट के बराबर होता है। उसके बाद हमारे पास दूसरी जो चैन आती है हमारे पास वो इंजीनियर्स चैन आती है। ये हमारे पास हंड्रेड फीट की होती है और इसमें कितने नंबर ऑफ लिंक्स होते हैं, हंड्रेड लिंक्स होते हैं और पर लिंक जो है एक फीट का होता है। तो ये थी हमारे पास जो पहला इंस्ट्रूमेंट चैन। सो फर्स्ट जो हमारे पास लिनन टेप है, लिनन टेप या इसको हम क्लाथ टेप भी कहते हैं। जैसे नाम से ही पता चल जाता है कि लिनन टेप या क्लाथ टेप किसकी बनी हुई थी, क्लाथ की बनी होती है, लाइट एंड हैंडी होती है, जिसको इसको हम जनरली उन Surveying के केस में यूज़ करते हैं कि जहाँ पे हमारे पास जो है एक्यूरेसी की मतलब उतनी हाई एक्यूरेसी जरूरत नहीं होगी। इसमें क्या होगा कि अगर ये ये जो अगर इसमें अगर ये वेट हो जाएगी तो इसमें क्या होता है श्रिंकेज वगैरह के चांसेस हो जाते हैं। उससे हमारे पास क्या हो जाता है कि इसकी लेंथ जो है श्रिंक हो जाती है। अगर ये टेन मीटर की होगी तो कुछ लेंथ इसकी शॉर्टन हो जाएगी। तो इस पर जो वेदर का भी इफेक्ट पड़ता है उसकी वजह से इसको हम जो यूज जो है रेयरली यूज़ करते हैं नाउ डेज। दूसरी टेप हमारे पास कौन सी आ जाती है, वो हमारे पास है मेटालिक टेप। मेटालिक टेप जो है इसमें हम क्या करते हैं, जो लिनन टेप है उसको हम रेनफोर्स कर देते हैं विद ब्रास और कॉपर स्ट्रिप्स। मतलब जो हमारे पास लिनन टेप है इसी को हम मॉडिफाई कर देते हैं। इसी में हम क्या करते हैं रेनफोर्समेंट। रेनफोर्समेंट का मतलब होता है कि हम स्ट्रिप्स प्रोवाइड कर देते हैं ब्रास और कॉपर की लिनन टेप में इसको मॉडिफाई करने के लिए, ताकि जो प्रॉब्लम्स हमें लिनन टेप में फेस करनी पड़ती थी वो हमें मेटालिक टेप में ना करनी पड़े। तो उसके बाद जो हमारे पास आती है तीसरी टेप जो हमारे पास जाती है steel tape. Steel tape generally available होती है, इसकी जो है छः एम एम से लेकर सोलह एम एम विड्थ होती है स्टील टेप की, और ये हमारे पास अवेलेबल होती है one metre, two metre, ten metre, twenty metre, thirty metre और फिफ्टी मीटर। तो इसको हम जनरली यूज़ करते हैं हाई एक्यूरेट, जहाँ पे हमारे पास एक्यूरेसी ज़्यादा जरूरत होती है वहाँ पे हमारे पास क्या करते हैं स्टील टेप का यूज़ करते हैं। उसके बाद उसके बाद लास्ट टेप हमारे पास जो आती है वो हमारे पास इन्वॉल्व टेप आती है। इन्वॉल्व टेप जो है एक ऐसी टेप है जिसमें दो मैन कंपोजिशन, जो दो मतलब दो मैन जो मेटल्स है इसमें थर्टी सिक्स परसेंट इसमें निकल होता है और सिक्सटी फोर परसेंट इसमें स्टील होता है। ये जनरली अवेलेबल होती है six M M wide, thirty metre length, fifty metre length और हंड्रेड मीटर लेंथ में हमारे पास ये अवेलेबल्स होती है।
इस टेप का, इस टेप पे टेम्परेचर का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। टेम्परेचर बाकी हमारे पास टेप से अगर हम स्टील टेप है, मेटालिक टेप है, लिनन टेप है, अगर इनको हम टेम्परेचर में रखेंगे, मतलब बाहर रखेंगे धूप में, तो उसकी वजह से इनमें क्या हो सकती है, धूप की वजह से इसमें एक्सपेंशन, इन टेप्स में एक्सपेंशन आ सकती है। लेकिन इनवार्ड टेप में ऐसा नहीं होता है। इसका जो कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन जो है बहुत हाई है, टेम्परेचर पर कोई भी इसका इफेक्ट नहीं पड़ सकता है। लेकिन इस टेप को हम जनरली यूज़ करते हैं हाई एक्यूरेट वर्क्स के लिए। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब हम एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं, ये कोई एरिया हमारे पास, इसको हम नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, बेस लाइन ड्रा करते हैं। तो ये बेस लाइन हम क्या करते हैं, किसी एक्यूरेट इंस्ट्रूमेंट से ड्रा करते हैं। तो इस बेस लाइन को ड्रा करने के लिए यहाँ पे हमारे पास क्या करते हैं, इनवार्ड टेप का यूज़ करते हैं, क्योंकि ये इसी बेस लाइन पे सारी इस Chain surveying की एक्यूरेसी डिपेंड होगी। तो यहाँ तो हम इसको क्या करते हैं, बेस लाइन को ड्रॉ करने के लिए यूज़ करते हैं, या फिर जो हमारे पास बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेसी जहाँ पे जरूरत होगी उस केस में हम क्या करते हैं, इनवार्ड टेप का यूज़ करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो इंस्ट्रूमेंट्स हम जो चैनिंग ऑपरेशन में यूज़ करते हैं वो हमारे पास रेंजिंग रॉड्स होती है। रेंजिंग रॉड जो है किसकी बनी हुई होती है, बैम्बो की बनी होती है, टीक की बनी होती है, पाइन या देवदार की बनी होती है। लेकिन आजकल के टाइम में अगर हम देखेंगे वो जनरली स्टील्स वगैरह की बनी हुई होती है। रेंजिंग रॉड्स कुछ इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स होता है, ये कुछ इस टाइप की रॉड्स होती हैं। इनमें हमारे पास क्या होता है कि ट्वेंटी ट्वेंटी सेंटीमीटर के बाद जो हमारे पास ये अलग अलग कलर्स में होते हैं। अगर ये ट्वेंटी सेंटीमीटर है, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर, ये अगर इसका रेड कलर होगा, या तो रेड या वाइट कलर में ये होता है, या फिर ब्लैक और वाइट में हमारे पास होता है। तो हमारे पास क्या होता है कि ये इनकी लेंथ जो है, मतलब ये जनरली इनकी लेंथ जो होती है टू से थ्री मीटर के बीच में होती है, और इनका डायमीटर जो है ये सर्कुलर इन शेप, मतलब सिलेंड्रिकल हम कह सकते हैं कि पाइप की शेप में ये होती है। उनका डायमीटर जो होता है थ्री सेंटीमीटर इन डायमीटर होता है। It has a flag of twenty five centimetre square in size at top. और इनके टॉप पे क्या होता है कि यहाँ पे हमारे पास एक फ्लैग लगा होता है जो twenty five centimetre square in size होगा। ये इस शेप का होगा twenty five centimetre square in size. तो इस फ्लैग का क्या काम होता है कि ये हमारे पास इसको भी अब जैसे मैंने आपको पहले बोल दिया कि इसको हमें स्टेशन को आइडेंटिफाई करने में इनसे आसानी हो जाती है। तो रेंजिंग रॉड्स हम क्या करते हैं, स्टेशन को लोकेट करने के लिए यूज करते हैं। अब सपोज करो जैसे हमारे पास ये कोई एरिया था, हमने क्या करते हैं इनको एरिया, एरिया को नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड करना है। तो जो हमारे पास स्टेशन है, अब ये एक स्टेशन हमारे पास यहाँ था, एक हमारे पास यहाँ था, एक हमारे पास यहाँ था, एक हमारे पास यहाँ था। तो जिन जिन को हमने एज अ स्टेशन पॉइंट मान लिया वहाँ पे हम क्या करते हैं रेंजिंग रॉड इंसर्ट कर देते हैं, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। फिर हम क्या करते हैं, फिर इन्हीं रेंजिंग रॉड्स को हम क्या करते हैं, इन्हीं रेंजिंग रॉड्स को ज्वाइन करके हमारे पास एरिया जो नेटवर्क ऑफ ट्रायंगल्स में डिवाइड हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट जो हम चैनिंग में यूज करते हैं वो हमारे पास ऑफसेट रॉड्स आ जाता है। Offset rods much similar to ranging rod except that कि हमारे पास जो है, अब रेंजिंग रॉड में हमारे पास क्या होता है कि यहाँ पे टॉप पे फ्लैग लगा होता है, तो ऑफसेट रॉड, रॉड में जो हमारे पास फ्लैग नहीं लगा होता है। इसमें क्या होता है कि हमारे पास ऑफसेट रॉड भी कुछ इसी टाइप की होती है, वही ट्वेंटी ट्वेंटी सेंटीमीटर की, इसमें क्या होते हैं ब्लैक या व्हाइट या रेड या व्हाइट कलर हो गए। सिर्फ एक्सेप्ट डेप्थ की लास्ट में जिसको यहाँ पे अगर हमारे पास अगर हम देखेंगे ये कुछ पोल इस, इस मतलब इस सिलेंड्रिकल इन शेप हो गई है, यहाँ पे क्या होती है कि इसको हुक जैसी प्रोवाइड होती है, कुछ इस टाइप की हुक जैसी प्रोवाइड होती है। इस हुक का मेन फंक्शन होता है कि हम इसमें क्या करते हैं, चैन को फंसा के उसको हम कैरी कर सकते हैं। कैरी करने के लिए हम ज़्यादातर इसको यूज़ करते हैं। कभी कभी यार हमारे पास स्टेशन को मार्क करने के लिए भी हम ऑफसेट रॉड्स का यूज़ करते हैं, लेकिन ज़्यादातर इसका जो मेन फंक्शन है चैन को यहाँ पे, क्योंकि आगे जो चैन हो, ये चैन या टेप को आगे से जो हुक होती है जिसको हम बस इसमें फंसा के हम उसको कैरी करने के लिए यूज़ करते हैं, ये हमारे पास ऑफसेट रॉड हो जाती है। उसके बाद हमारे पास पैग्स। पैग्स क्या होता है कि हमारे पास देखो जैसे हमारे पास यहाँ पे है, ये हमने स्टेशन मार्क किए थे ग्राउंड पे, इन इन पॉइंट्स को ज्वाइन करके हमने क्या करना था, ट्रायंगल्स ड्रॉ करनी थी। तो जिस जो हमने स्टेशन मार्क किया वहाँ पे हम क्या करते हैं, ये कुछ ये इस टाइप के होते हैं, वुडन के बने हुए होते हैं, कुछ इस शेप में होते हैं हमारे पास ये पैग्स। नीचे से इनकी एजेस जो होती है शार्प होती है ताकि हम इनको ईजिली जो है ग्राउंड में इंसर्ट कर सकें। इनकी जो लेंथ होती है पंद्रह से लेकर साठ सेंटीमीटर होती है पैग्स की, फिफ्टीन से लेकर सिक्सटीन सेंटीमीटर। तो अगर इनका जो टॉप साइज होता है वो स्क्वायर इन साइज होता है, थ्री से लेकर five centimetre square in size. ये स्टेशन को मार्क करने के लिए हम यूज करते हैं कि जो हमने स्टेशन मान लिया ये ग्राउंड है, इन पॉइंट्स को ज्वाइन करके हम क्या करते हैं, ट्रायंगल्स बनाएंगे, तो इनको क्या कहते हैं हम पैग्स कहते हैं। उसके बाद लास्ट जो इंस्ट्रूमेंट जो हम चैनिंग ऑपरेशन में यूज करते हैं वो हमारे पास है प्लम बॉब। अब प्लम बॉब का आपको पता है कि प्लम बॉब हम किस लिए यूज करते हैं, ज़्यादा वर्टिकलिटी चेक करने के लिए यूज करते हैं। जब हम स्टेशन, अब हमारे पास अगर हम साइटिंग कर रहे हैं, जैसे हम रेंजिंग रॉड की अगर वर्टिकलिटी हमने चेक करनी है कि एग्जैक्ट वर्टिकल है रेंजिंग रॉड की नहीं है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, प्लम बॉब का यूज करते हैं। तो ये थे कुछ बेसिक इंस्ट्रूमेंट जो हम चैनिंग ऑपरेशन में यूज करते हैं। आई होप कि आपको ये जो सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनके बारे में जो मैंने आपको बताया वो क्लियर होगा। अगर आपको कोई भी डाउट होगा इन इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं, ताकि मैं जो नेक्स्ट वीडियो जो है उनमें आपके वो जो है डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकूँ।
Thanks for watching Unique Engineering Tips. अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। और प्रीवियस वीडियोस जितनी मैंने अपलोड की है उनकी जो पीडीएफ्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं, तो आप वहां से उनको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.